अस्सलामुअलैकुम, welcome to student tube. आज के इस lecture में chapter 7 I.COM Part 1 Business Math book Shahid Jamal की चैप्टर है Matrices and Determinants. Question है हमारे पास 7.78। तो इन दोनों इक्वेशंस को हमने करना है Cramer's rule की मदद से सॉल्व। तो Cramer's rule क्या होता है? Cramer's rule में आपने तीन चीज़ें याद रखनी है। डी, डी में क्या होता है? A one, B one, A two, B two. इसके बाद होता है डी एक्स। डी एक्स में होता है C one, B one, C two, B two and D Y में होता है A one, C one, A two, C two. ठीक है, अब डी ए वन क्या है? जो एक्स के पास है वैल्यू 2 और 3, यानी इक्वेशन 2 में 3 है, इक्वेशन 1 में 2 है। फिर बी क्या होता है? जो y की वैल्यू होती है। अब यहाँ पर y की वैल्यू ऊपर प्लस वन है, नीचे माइनस वन है। ठीक है, अब c क्या होता है? इक्वल के दूसरी तरफ वाली वैल्यू, तो ये d हो गया। अब है dx। सो dx क्या है हमारे पास? c1 यानी कि 1, c2 यानी कि 4, b1 यानी कि 1, b2 यानी कि माइनस वन। इसके बाद dy क्या है हमारे पास? dy है a one, two, a two, three, c one is one and c two is four. अब हमने सबसे पहले d find करना है, तो d को कैसे करेंगे? जिस तरह से हम Determinant करते हैं सेम उसी तरह से d is equal to यहाँ पर two multiply by minus one minus three multiply by one, two one ज़ा टू माइनस टू माइनस थ्री वन ज़ा थ्री, तो ये हो गया माइनस सिक्स। ठीक है, फिर हमने डी एक्स फाइंड करना है। डी एक्स में भी सेम इसी तरह से होगा, one multiply by minus one, फिर minus four multiply by one, so one one ज़ा वन माइनस फोर वन ज़ा फोर, तो ये हो गया फोर और वन फाइव। फिर डी वाई, तो डी वाई होगा हमारे पास two multiply by four minus three multiply by one, two four ज़ा एट माइनस थ्री वन ज़ा थ्री, तो ये हो गए फाइव। अब हमें x और y की वैल्यू फाइंड करनी होती है इसमें, तो x के लिए क्या फार्मूला होता है? Dx upon d, और y के लिए होता है dy upon d।
तो डी एक्स क्या है हमारे पास फाइव और डी क्या है हमारे पास माइनस का, माइनस का फाइव, ठीक है। थ्री एंड टू फाइव होते हैं, माइनस का फाइव, तो ये हो गया माइनस का फाइव। इसी तरह से यहाँ पर डी वाई है फाइव और डी है माइनस का फाइव। सो यहाँ पर डी एक्स भी माइनस का फाइव है और ये दोनों तो माइनस माइनस कैंसिल और फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव, वन आ जाएगा। यहाँ पे फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव, माइनस वन आ जाएगा। तो आंसर आया वन और माइनस का वन। तो ये था क्वेश्चन। उम्मीद करती हूँ कि आपको अच्छे समझ आ गया होगा। मज़ीद एक्सरसाइजेज एंड क्वेश्चंस के लिए चैनल को कर दें Subscribe एंड साथ ही अपने classmate एंड फ्रेंड से शेयर भी ज़रूर किया करें। And for more you can visit our website W W W dot student tube dot info. अल्लाह हाफिज़।